छत्तीसगढ़ में राहुल गांधी बीजेपी पर अटैक करते हुए भारत की तुलना पाकिस्तान से कर दी। राहुल गांधी दो दिन के छत्तीसगढ़ दौरे पर पहले दिन उन्होंने एक प्रोग्राम में भारत की तुलना पाकिस्तान से कर दी। उन्होंने कहा कि देश में पहली बार ऐसा हुआ है जब सुप्रीम कोर्ट के चार जज प्रेस के सामने खड़े होते हैं और जनता से कहते हैं, हमें आपकी जरूरत है, हमें दबाया जा रहा है, धमकाया जा रहा है, हम अपना काम नहीं कर पा रहे हैं। किसी लोकतांत्रिक देश में शायद ही ये पहली बार हुआ हो। ये काम डिक्टेटरशिप में जरूर होता है, पाकिस्तान में होता है, अफ्रीका के अलग अलग देशों में हुआ, लेकिन हिंदुस्तान में सत्तर सालों में ये पहली बार हुआ है। राहुल गांधी ने कहा कि संसद में मेरी बात बीजेपी सांसदों से भी होती है। वो कहते हैं कि हम पीएम के सामने कुछ भी नहीं कह पाते हैं। आज पूरे देश में एक डर फैला हुआ है। राहुल गांधी ने आरएसएस पर कहा है कि आज कोई भी इंस्टीट्यूशन देख लीजिए, प्रेस, प्लानिंग कमीशन, शिक्षा संस्थान, हर जगह आरएसएस के लोग भरे जा रहे हैं। अरुण जेटली कहते हैं कि किसान का कर्ज माफ करना सरकार का काम नहीं है। वही देश के पंद्रह अमीरों का ढाई लाख करोड़ रुपए का कर्ज माफ हो जाता है। इस पर वित्त मंत्री कुछ भी नहीं बोलते हैं। कर्नाटक का जिक्र हुआ है। राहुल गांधी ने कर्नाटक का जिक्र करते हुए ये कहा है कि देश में संविधान पर आक्रमण हो रहा है। कर्नाटक में देख लीजिए, विधायक एक तरफ तो वही राज्यपाल एक तरफ, सौ करोड़ रुपए का ऑफर दिया जा रहा है। तो वही अमित शाह का ट्वीट कहता है, राहुल के हमलों पर अमित शाह ने ट्वीट करते हुए कहा, लोकतांत्रिक की हत्या तो उसी वक्त हो गई जब कांग्रेस ने सरकार बनाने के लिए जेडीएस के साथ अवसरवादी गठबंधन कर लिया था। ये सब कर्नाटक की भलाई के लिए नहीं बल्कि राजनीतिक फायदे के लिए हुआ है, जो कि शर्मनाक है। चुनाव में 104 सीटों के साथ भाजपा सबसे बड़ी पार्टी है, तो वही कांग्रेस पिछले बार की 122 सीटों से गिरकर 78 सीटों पर सिमट गई।